Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं मैं, Vertigo यानी कि चक्कर। चक्कर मरीज को क्यों आते हैं, किन किन कारणों से मरीज को चक्कर आ सकते हैं, उसका बेसिक एक Treatment क्या होगा, ठीक है गाइस। ये वीडियो जो है पूरी डेडिकेटेड है स्टूडेंट्स के लिए, Pharmacy मेडिकल जो Doctor प्रैक्टिशनर है प्रैक्टिस के लिए है, ये ना कि किसी आ, लोगों को पर्सनली Medicine लेने की सजेशन इसमें हम लोग नहीं देते हैं। केवल ये वीडियो बेसिक नॉलेज के लिए है जो कि मेडिकल स्टूडेंट के लिए है ना। स्टार्ट करते गाइस। देखिएगा Vertigo क्या होता है, यानी कि चक्कर क्यों हो, क्या होता है, आते क्यों है, कारण क्या है, सिम्टम क्या है और कॉजेस क्या है। देखिएगा इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इंट्रोडक्शन की, ठीक है। इंट्रोडक्शन में देखेंगे परिचय में Vertigo एक्चुअल में क्या है। Vertigo is not a disease. सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट चीज आपको समझना क्या है कि भैया ये बोल रहा है vertigo is not a disease, vertigo कोई बीमारी नहीं है, it is a symptoms, ये एक प्रकार का लक्षण होता है, ठीक है। Vertigo एक प्रकार का लक्षण है हमारे शरीर में जो देखने को मिलता है, ठीक है। इस वन मिनट, हाँ ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है, in this condition patient feel like moving but actually he is not moving. चक्कर में क्या होता है कि क्या होता है, देखो डिजीनेस भी बहुत अलग अलग प्रकार की होती है, बहुत अलग अलग कारणों से होती है गाइस, समझिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज हिंदी भाषा में मैं बता रहा हूँ। This is not, this is a condition in which patient feel like moving but actually is not moving. यानी कि जब चक्कर आते हैं इस अवस्था में मरीज uh, मरीज कोई ऐसा लगता है कि जैसे कि वह घूम रहा है परंतु वह एक्चुअल में नहीं करता, मतलब एक्चुअल में चा, चारों तरफ की चीजें घूम रही है, वो एकदम चक्कर खा रहा है, मुंह हो रहा है, ऐसा मरीज को लगता है, पर एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। दूसरी चीज है, some patient also feel around him they are moving. देखो कभी, देखो दोनों चीज अलग है। कभी कभी ऐसा लगता है कि हम घूम रहे और कभी कभी लगता है कि चारों तरफ की जगहें घूम रही है ना। दोनों में बहुत डिफरेंट है गाइस, दोनों में अलग अलग Treatment पेशेंट को सजेस्ट किया जाता है। आपको पूछना है कि मरीज को कैसा लग रहा है, कि वो खुद घूम रहा है, आसपास की जगहें घूम रही है ना, ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन है गाइस कि Vertigo एक बीमारी नहीं है, एक लक्षण होता है जो कि मरीज में देखा जाता है और ये कई प्रकार के कारणों से हो सकता है, इसका कोई एक फिक्स कारण नहीं है। स्क्रीनशॉट लो आप, मैं आगे बढ़ता हूं। देखिएगा नेक्स्ट चीज आते हैं हम लोग, बेसिक कॉजेस। बेसिक कॉजेस का मतलब एक सामान्य, एक सामान्य कारण क्या हो सकता है, बेसिक कॉजेस क्या हो सकते हैं। देखिएगा बेसिक कॉजेस बताता हूं मैं। सबसे पहले टॉप हाइट, यानी कि यदि कोई मरीज, यानी कि कोई मरीज यदि ऊंची हाइट पे बहुत ज्यादा ऊपर रहने, जैसे कि कोई झूले में बैठने से चक्कर आते, किसी को नहीं आते हैं, है ना, ऐसा तो नहीं कि सबको आते, तो ज्यादा ऊंचाई पर जाने से चक्कर आना। दूसरा होता है ट्रेवलिंग, ट्रेवलिंग यानी कि यात्रा करते समय कोई बस वस में जाता है तो ऐसी बीमारी रहती है, उनको चक्कर आते ही आते। ये एक अलग प्रकार का सिम्टम, इन सबका अलग अलग प्रकार का Treatment है गाइस। ये मत सोचना कि आप चक्कर आ रहे हैं तो एक ही दवाई दे दोगे, नहीं, सबका अलग अलग Treatment जाएगा, ठीक है। तो दूसरा होता है लाउड साउंड, यानी कि बहुत ज्यादा हाई साउंड में डीजे वीजे बजते हैं तो लोगों को चक्कर वक्कर आने लग जाते हैं। एक कारण ये हो सकता है। दूसरी हो सकता है माइग्रेन, माइग्रेन वगैरह, आधा सीसी जिसे कहते हैं, माइग्रेन वगैरह की दिक्कत में भी व्यक्ति को चक्कर डिजीनेस देखने को मिलते। तो ये हुआ गाइस बेसिक कारण, it is a basic reason, है ना। अब हम लोग और कारण के ऊपर बढ़ते हैं, उसका कॉजेस के ऊपर। पहला तो मैंने हाई हील बताया, उसके अलावा अब मैंने आपको मूविंग ट्रेवलिंग बताया, लाउड साउंड बताया और माइग्रेन बताया, है ना। आगे देखिएगा मेन कॉजेस, एक्चुअल मेन जो रीजन है वो क्या है, मेन कॉजेस क्या हो सकते हैं, मुख्य कारण। पहला होता है मेनियर्स डिसीज। गाइज एक डिसीज होती है, एक बीमारी होती है जिसे मेनियर्स डिसीज कहते हैं। मेनियर्स डिसीज के कारण भी आपको देखने को मिलेगा। एक होता है वेस्टिब्युलर न्यूराइटिस। वेस्टिब्युलर न्यूराइटिस एक डिसीज है, इसमें भी आपको प्रॉब्लम, ये वाला सिम्टम चक्कर वाला देखने को मिलेगा। एक होता है हेड इंजुरी। हेड इंजुरी क्या है भैया, गिर गया, सर में चोट लग गई, सर में ज्यादा तेज लग गई, एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, उस कारण से आपको इंजुरी की वजह से देखने को मिलेगा। एक होता है नेक इंजुरी, नेक में इंजुरी होने के, आने के कारण। एक होता है आपका ब्रेन ट्यूमर, ब्रेन ट्यूमर वगैरह के कारण हो सकता है। सम टाइम मेडिकेशन, मतलब क्या होता है, कभी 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 समटाइम Medicine, यानी कि आपने कोई दवाइयाँ ली और दवाइयों की वजह से भी चक्कर आने लग जाते हैं। ये आपने बेसिकली देखा होगा कि कोई Medicine लिया, Medicine जैसे कि कोई हेवी Medicine हुई, हाई डोजेस दे दिया तो डिजीनेस, वोमिटिंग टाइप उसको देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट और मेन कॉजेस होते हैं जो कि आपको याद रखना होगा। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप लोग को याद रहेगा। आते हैं सिम्टम्स अर्थात लक्षणों के ऊपर। लक्षण क्या होंगे गाइस? बेसिकली जो पहला बैलेंस प्रॉब्लम बनेगी, यानी कि कोई मरीज को यदि चक्कर आ रहे हैं, डिजीनेस हो रही है, तो डेफिनेटली बैलेंस प्रॉब्लम यानी कि संतुलन बिगड़ेगा, वो गिरेगा। उसको, उसको सिंपली टिनाइटस, टिनाइटस यानी कि कान में टिनिंग मतलब घंटियां बजना कान में। इसके अलावा वोमिटिंग हो सकती है मरीज को, ठीक है। इसके अलावा हेडेक यानी कि सरदर्द मरीज को देखने को मिलेगा। इसके अलावा नेस्टोगम्स हो सकता है, आंखों, आंखें चकराना, ठीक है, मतलब आंखें एकदम चकराएगी कभी-कभी मरीज को, ऐसा भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये सिम्टम्स होंगे जो कि मरीज को देखने को, देखो एक्चुअल में चक्कर खुद एक अपने आप में सिम्टम है, पर उसके होने के बाद भी हमें कुछ चीजें देखने को मिलती है। Treatment के ऊपर आते हैं, Treatment, Treatment ऑफ Vertigo यानी कि चक्कर आने पर आप क्या-क्या Treatment पेशेंट को सजेस्ट कर सकते हो, किस तरह से आप लोग उसको ट्रीट कर सकते हो। देखिएगा पहली Medicine जो आती है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट है, समझिएगा, बीटाहिस्टीन Medicine, ठीक है। Betahistine medicine is a very important medicine. Betahistine का इस्तेमाल कब करते हैं, इसका जो यूजेस है गाइज, आप यूजेस कब करोगे, it is use when patient feel ringing in ear and vertigo. जब मरीज के रिंगिंग कान में घंटियां बजे या फिर उसको घंटियां सुनाई दे या फिर उसको चक्कर आए तो इसका इस्तेमाल। मरीज को कभी बोलते हैं ना, सर मुझे कंटिन्यू कान में घंटियां बजती रहती है, तिन तिन होता रहता है, चक्कर आते हैं, उस कंडीशन में बीटाहिस्टीन मेडिकेशन का यूज करते हैं। डोजेस की बात करें, वैसे तो डोजेस पेशेंट को देखने के बाद ही डिसाइडेड, बट स्टैंडर्ड डोजेस की बात करूँ तो eight M G tablet B D, यानी कि आठ एम जी की गोली को मरीज को दो बार इस्तेमाल किया जा सकता है। This is adult dose, adult के अंदर दिया जाता है। याद रखिएगा ये वाली टेबलेट होती है, इंपॉर्टेंट है, बीटाहिस्टीन की टेबलेट आती है, एट एम जी में अवेलेबल रहती है, ओरल यूज होती है, है ना। बीटाहिस्टीन जब मरीज को कान में घंटियां बजे और रिंगिंग चक्कर अक्कर आने लगे, है ना। आगे बढ़ता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो यार इसका एक, आपको याद रहेगा। नेक्स्ट आता है हमारा प्रोमेथाजिन। प्रोमेथाजिन का क्या यूज होता है? प्रोमेथाजिन जो होती है ना, प्रोमेथाजिन का बेसिकली जो प्रोमेथाजिन का इस्तेमाल होता है, it is use when those patient who having motion sickness and vomiting. मतलब मोशन सिकनेस मतलब क्या, यह दवाई उन मरीजों के लिए इस्तेमाल की जाती है जिनके चारों तरफ की चीजें घूमती है, मतलब आसपास की जो रखी हुई चीजें अगर मरीज को घूमती हुई दिखाई दे उसकी वजह से चक्कर आए तो प्रोमेथाजिन टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और उल्टियां भी होने लगी क्योंकि मोशन सिकनेस उल्टियों में भी काम अच्छे से करती है। डोजेस की बात करें तो दस एम जी बी डी दिन में दो बार टेन एम जी की Medicine यूज की जा सकती है ना। प्रोमेथाजिन देख लो आप लोग, ये टेबलेट होती है टेन एम जी, ठीक है। इस टेबलेट का इस्तेमाल प्रोमेथाजिन का बीडी दिन में दो बार मरीज के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। और ये पेशेंट को चारों तरफ की चीजें घूमती हुई दिखाई दे तब हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट मेडिकेशन आती है हमारी सिनार्जिन। सिनार्जिन भी बहुत ज़्यादा यूज होती है गाइस, सिनार्जिन का बहुत इस्तेमाल किया जाता है। It is use when patient feel vertigo and mainly feel vertical during the travelling, ठीक है। वर्टिक वर्टिकल नहीं, Vertigo जब घूमते समय चक्कर आए तो, ठीक है। यानी कि कोई मरीज है वो अगर मुख्य रूप से सफर कर रहा है, सफर के समय ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव Medicine है गाइस। यदि किसी को सफर के समय चक्कर आते हो तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। डोजेस की बात करूँ, नॉर्मल Vertigo है, सामान्य अगर नॉर्मली चक्कर आ रहे हैं तो पच्चीस एम जी बी डी एक गोली सुबह शाम दे सकते हैं। ट्रेवलिंग Vertigo, यदि चक्कर आप ट्रेवल कर रहे हैं तो ट्रेवल करने से पहले पच्चीस एम जी की दो गोली एक साथ में मरीज को दी जाती है, उससे उसको चक्कर आना मेंटेन रहते हैं Vertigo ड्यूरिंग द ट्रेवलिंग. ये काफी इंपॉर्टेंट है गाइज। सिनार्जिन, ये टेबलेट आती है सिनार्जिन, कई अलग अलग नाम में मिल जाती है, ठीक है, याद रखना कंपनी अलग अलग हो सकती है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड Medicine होती है। और ठीक है, प्रोमेथाजिन हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, ठीक है।
तो आई होप कि आपको ये Vertigo का टॉपिक समझ में आया होगा। Thank you for watching guys your Indian medical lecture. Description में लिंक है, अगर इस तरह की छोटी-छोटी, अ, डिटेल आपको चाहिए तो आप हमारे एप्लीकेशन पर आ सकते हो Indian Medical Lecture के नाम से। वहाँ पे हमारी एक बेसिक Treatment से रिलेटेड बुक भी है, उसको भी आप स्टडी कर सकते हो और वहाँ पे आपको प्रीमियम कोर्स भी मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी आप आ जाओ, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.